हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के एक नए वीडियो में, जिसमें हम लेके आए फर्स्ट सेमेस्टर स्टूडेंट के लिए एग्जाम के कुछ न्यूज़ और उसकी कुछ अपडेट। सबसे पहले हम बात करें कि एग्ज़ाम offline होगी या ऑनलाइन होगी। आज के दिन में सबसे बड़ा फ़र्स्ट ईयर स्टूडेंट के मन में यही सवाल है कि एग्ज़ाम कैसे होगी, offline या ऑनलाइन। हर एक स्टूडेंट इसके अबाउट ही थोड़ा कंफ्यूजन है। सो सबसे पहले इसका आंसर देना चाहता हूँ कि एग्ज़ाम हंड्रेड परसेंट offline ही कंडक्ट होगी। कुछ भी हो जाए, GTU University ने ऐसा डिसाइड किया है कि ऑनलाइन एग्ज़ाम इस बार पॉसिबल नहीं है, इसलिए सबकी एग्ज़ाम offline ही कंडक्ट होगी। बिकॉज ऑनलाइन काफ़ी सारे इम्पॉसिबल है और काफ़ी सारे ऐसे टेक्निकल इश्यूज भी आती है जिसकी वजह से ऑनलाइन एग्ज़ाम लेना पॉसिबल नहीं है। अभी लॉकडाउन जब हुआ था तब GTU ने जो सेकंड, थर्ड और फोर्थ ईयर के स्टूडेंट है उसके लिए एक डेमो ऑनलाइन एग्ज़ाम कंडक्ट करवाई थी। उसमें पहले ही टाइम GTU ने जब ऑनलाइन एग्ज़ाम कंडक्ट कराई तब काफ़ी सारे इश्यूज आए थे, जैसे कि स्टार्टिंग में किसी स्टूडेंट को ऑप्शन ही नहीं आए थे। वो एमसीक्यू बेस्ड एग्ज़ाम था और उसमें क्या होता था, सिर्फ स्टूडेंट को क्वेश्चन ही दिख रहा था, उसके नीचे कहीं ना तो एग्ज़ाम का आंसर कहाँ दे, उसका कोई मार्क था और ऑप्शन ही नहीं थे। सो ऐसे प्रॉब्लम आए थे GTU के स्टूडेंट को, इसलिए काफ़ी सारे स्टूडेंट को ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं, मतलब वो अच्छा नहीं होता है और GTU की टेक्निकल इश्यू की वजह से भी ये पॉसिबल नहीं है। सो एग्ज़ाम offline ही होगी। और इस बार भी देखें सो एग्ज़ाम offline होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि आप देख सकते हो कि आईआईटी ने लास्ट ईयर लॉकडाउन के बाद जैसे अनलॉक स्टार्ट हुआ था उसमें jee कंडक्ट करवाई थी, neet की भी एग्ज़ाम हुई थी, तो एक एग्ज़ाम offline ही होगी, ये तो पहली बात पक्की है। अब हम दूसरी बात करते हैं कि when and are, कब होगी एग्ज़ाम और कैसे होगी। सो GTU जैसे ही अब एग्ज़ाम की डेट होगी वो एक महीने पहले अनाउंस कर देते हैं। University स्पेशली मोस्ट ऑफ पंद्रह दिन के पहले तो एग्ज़ाम की डेट आ ही जाती है। अभी हम थर्ड एंड फोर्थ ईयर का स्टूडेंट का देखें सो उन लोगों को एग्ज़ाम देने के लिए चॉइस देनी थी, यानी कि जो स्टूडेंट जहाँ पर भी रहता हो वहाँ पर college में तीन सिलेक्शन देने होते थे university को। सपोज आप राजकोट में रहते हो सो आपको राजकोट की कोई भी तीन college एग्जाम को चॉइस में देनी रहती थी। सो ऐसे ही स्टूडेंट ने अपना जो सेंटर होता है उसे भी सिलेक्शन किया था। और जो एग्जाम के फॉर्म होते हैं, ज़्यादातर लोगों को नहीं पता है फ़र्स्ट ईयर स्टूडेंट को कि एक एग्जाम का फॉर्म फिलअप करना होता है, वो भी स्टूडेंट को अपने आप से ही फिल करना था। सो अभी उसको देर है थोड़ी सी, जैसे ही उसका आएगा एग्जाम डेट था तब वो मैं भी बता दूंगा कि फॉर्म कैसे फिलअप करते हैं। सो इस तरह से एग्जाम होगी। जैसे ही एग्जाम का एक महीने पहले आपकी डेट आ जाएगी और इस तरह से offline एग्जाम होगी आपकी नज़दीक की college में। इसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट को ये भी दिक्कत थी कि उसके नज़दीक कोई GTU की college नहीं है, उसके नज़दीक ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटीज़ नहीं है। सो इन सब में GTU ने काफ़ी सारे डिस्कशन के बाद आपको काफ़ी सारे चॉइस दिए होंगे। सो उसको आप में कंफ्यूजन होने की ज़रूरत नहीं है और एग्ज़ाम का फॉर्म आपको ही खुद से फिलअप करना होगा और एग्ज़ाम का जो पेमेंट होगा वो भी अपने आप से ही ऑनलाइन करना होगा। अब हम थर्ड और फोर्थ ईयर स्टूडेंट का थोड़ा सा अपडेट देते हैं, क्योंकि आपको भी पता चले कि फ़र्स्ट ईयर स्टूडेंट को कि कैसा कैसा अभी थर्ड और फोर्थ ईयर स्टूडेंट को आ, मतलब हो रहा है कन्फ्यूज़न। सबसे पहले university ने ऐसा डिक्लेयर किया था कि एग्जाम ट्वेंटी थर्ड नवंबर 2020 से स्टार्ट होगी, यानी कि अभी जनवरी चल रहा है तो ट्वेंटी थर्ड नवंबर को GTU ने डिक्लेयर कर दिया था कि एग्जाम तब से स्टार्ट होगी। उसके बाद ये आया कि एग्जाम को पोस्टपोन करना पड़ा कब तक, 10 दिसंबर, यानी कि 10 दिसंबर 2020 GTU university ने थर्ड और फोर्थ ईयर स्टूडेंट के लिए ये नई डेट दी थी। उसके बाद फिर से क्या हुआ कि अगेन एग्जाम को पोस्टपोन करना पड़ा ट्वेंटी ऑफ जनवरी 2021। आप देख सकते हो कि काफ़ी सारे प्रॉब्लम आ रहे हैं university को एग्जाम कंडक्ट करना करवाने के लिए। सो आपके साथ भी ये हो सकता है कि सपोज GTU ने ये बता दिया कि एग्जाम होगी वो आपकी अप्रैल और उसके बाद स्टार्ट होगी, उसके बाद फिर से कोई एक नया नियम आएगा। सो इस तरह से आपको प्रिपेयर रहना पड़ेगा अपनी जो पढ़ाई है उसके साथ। All students form fill by own, जैसे कि मैंने इससे पहले ही बता दिया कि सभी स्टूडेंट ने अपने आप से ही फॉर्म फिलअप किए थे एग्जाम के लिए, ऑनलाइन पेमेंट भी किया था और तीन चॉइस college की देनी होती थी स्टूडेंट को कि उसको कहाँ पे जाके एग्जाम देने के आ, मतलब अच्छा है तो वहाँ से वो एग्जाम दे सकता है। सो इस तरह से थर्ड और फोर्थ ईयर स्टूडेंट के काफ़ी सारा कन्फ्यूजन हुआ था और ये engineering स्टूडेंट्स है, दूसरे स्टूडेंट के लिए ये डेट चेंज होगी वो भी आ, आगे चल के वो मैं बताने वाला हूँ। सो ये हुआ था कि सबसे पहले ट्वेंटी थर्ड नवंबर, उसके बाद टेंथ दिसंबर, उसके बाद ट्वेंटी ऑफ जनवरी। अब ये डेट दी है, अब पता नहीं इस तारीख को एग्जाम होगी या नहीं होगी, देखते हैं। अब हम एग्जाम इज ऑलरेडी स्टार्टेड, इसके ऊपर मैं कुछ बताना चाहता हूँ कि काफ़ी सारे लोगों ने गुजरात हाई कोर्ट में अपील भी की है कि इस तरह से offline exam कंडक्ट ना करवाए क्योंकि उसके उसकी वजह से कोरोना का संक्रमण फैलने के भी चांसेस है। बट इसके बावजूद amid of all GTU exam is started, यानी कि अभी GTU ने दूसरे जो कोर्सेज है engineering सिवाय के, जैसे कि आप बी आर्क ले लो, बैचलर ऑफ आर्किटेक्चर, BBA, मतलब दूसरे GTU के अंडर जो कोई भी कोर्स है उसकी एग्जाम स्टार्ट हो गई है और वो भी कैसे offline मोड में, यानी कि उसको चॉइस दी होगी होंगी और उसके ऊपर जो सिलेक्शन राउंड में आया होगा वहाँ पे जाके स्टूडेंट को एग्जाम देनी रहती है। सो इस तरह से एग्जाम ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है। अब हम बात करना चाहता हूँ कि आपकी एग्जाम आएगी तो आपको भी प्रिपेयर करना पड़ेगा। सो आप कैसे कर पाओगे? यूट्यूब लर्निंग। अगर आपको ऑनलाइन क्लासेस में नहीं इतना अच्छा लगता है, उसमें से आपको नई पढ़ाई में इंटरेस्टिंग हो रहा है, सो आप यूट्यूब पर से सीख सकते हो। यूट्यूब में काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन है आपके engineering के रिलेटेड और मैंने काफ़ी सारे वीडियोस भी बनाए हैं जिसमें मैंने बताया था कि coding के लिए ये यूट्यूब चैनल अच्छी है, मैकेनिकल के लिए ये यूट्यूब चैनल अच्छी है, उसकी प्लेलिस्ट आप मेरी चैनल पे देख सकते हो। दूसरी बात कि एनपीटीएल जो वेबसाइट है उसके ऊपर भी मैंने एक डेमो लेक्चर बनाया था, डेमो वीडियो कि एनपीटीएल क्या है। सो इसमें मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि एनपीटीएल आईआईटी के प्रोफेसर और आईआईएससी के प्रोफेसर उसमें आपको लेक्चर्स देने आते हैं, मतलब ऑनलाइन तरीके से एनपीटीएल की वेबसाइट पर से आप उसके लेक्चर देख पाओगे। अगर आपको एनपीटीएल के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं पता है तो आप मेरी वो वीडियो चेक कर सकते हो, उसमें मैंने पहले से दिखाया था कि आप कैसे एनपीटीएल के मीडियम से आप पढ़ाई कर सकते हो और उसमें काफ़ी सारे अच्छे अच्छे एनपीटीएल में प्रोफेसर है आईआईटी के। अब हम कंक्लूजन पे आते हैं कि okay first thing is don't wait for exam date, यानी कि एग्जाम जब भी होगी आप तारीख के लिए इंतज़ार मत कीजिए, अपनी तरह से स्टार्ट प्रिपेयरिंग बाय योरसेल्फ, क्योंकि GTU में आपको यही आदत डालनी होगी, आपको अपने आप से ही एग्जाम की प्रिपरेशन स्टार्ट कर देनी होगी, क्योंकि आप एग्जाम की डेट के लिए वेट करोगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि कब पंद्रह ही दिन बाकी है एग्जाम पे और आपने कुछ पढ़ा ही नहीं है। इसलिए अभी से स्टार्ट कीजिए एग्जाम का preparation. Read all the previous years paper, अगले जो कोई भी साल के पेपर है सबसे ज़्यादा फोकस उस पर ही कीजिए, क्योंकि GTU में हर साल कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो हर साल रिपीट रहते हैं, सो उस पर सबसे ज़्यादा फोकस कीजिए। और एग्जाम offline मीडियम में ही होगी। यहाँ पे मैं फिर से बताना चाहता हूँ कि exam will be offline, so आप कुछ भी डाउट मत रखिए अपने माइंड में, सिर्फ अपने आप से पढ़ाई स्टार्ट कीजिए, क्योंकि आपको SPI अच्छे लाने हैं, SPI की वजह से आपके CPI अच्छे होंगे और तभी आप अच्छे से Placement में बैठ पाओगे। तो ये है कंक्लूजन कि आप offline exam होगी और उसका डेट का इंतज़ार मत कीजिए, अपने आप से प्रिपरेशन स्टार्ट कीजिए।
अगर आपको वीडियो रिलेटेड कुछ भी डाउट हो तो नीचे कमेंट बॉक्स खुला ही है, आप वहाँ पे अपने कमेंट करके डाल दीजिएगा। Thank you guys for watching this video. If you like my video then hit that like button, and if you doubt then ask me in the comment section, and do share this video with your friend, and if you haven't subscribed my channel then please subscribe my channel and press the bell icon for the latest notification.